क्या करा है यह कलेंडर का क्या क्या करता है इफ 9th of the month falls on the day preceding Sunday करता है जो 9 तारिक है 9th किसी मन्त का वो क्या करता है day preceding Sunday, precedence एक दिन पहले, संडे के एक दिन पहले को रहना आता है Saturday तो 9 तारिक को बोलता है यह Saturday है ठीक है फिर आगर करता है on what day किसी दिन को first of the month fall एक जो तारिक होगा first जो तारिक होगा वो कौन से दिन को होगा यह आपसे पूछ रहा है एक चीज़ देखो 9 तारिक अगर Saturday है तो अगर आप इसमे 7 डे करते हो तो यह 16 भी जो होगा वो कौन होगा same day होगा Saturday होगा क्योंकि हर 7 दे पे change होता है और उसी तरह अगर साथ दिन पहले का देखो गो 9 तारिक से टीक है मायनस 7 करके तो यह 2 second होगा जी 2nd भी क्या होगा, Saturday ही होगा ठीक है ठीक है तो अगर 2 Saturday है तो 9 भी Saturday होगा, Plus 7 करओ प्लस 7 करो 16 होगा, फिर Plus 7 करो 23 जो भी Saturday होगा इट मींज़ हर 7 डे पे same day repeat करेगा तो दो तारिको Saturday होगा आप से कौन से पूछ रहा है फुरस्ट के बारे में पूछ रहा है ठीक है कि फरस्ट क्या होगा तो एक दिन Saturday से पहले क्या आता है फुरस्ट को Friday हो जाएगा एक तारिको Friday होगा तभी तो दो को Saturday होगा आपका आपका एंसर कौन से हो गया, first कौन से हो गया, Friday, तो आपका एंसर हो गया, Friday, ठीक है, हर इतना याद रखना है, यह concept को समझना है, कि हर 7-10 के बाद, जो आपका day होता है, वो same repeat करता है, अगर एक तारीक को Sunday है, तो 8 को भी Sunday होगा, फिर 15 को Sunday होगा, ऐसे होता है, ठीक है, तो य करता है, तो आपका एंसर भी Sunday होगा, तो आपका भी Monday, तो आपका एंसरेभी, अज़ा भी, रह यहाई आपका, बावाफना हो गई यह जजग हो इंसरे जीए होगाई, फ्रीक ज़खना हो, पालुज एंसर हो од इव आपका फिर 15 कोना होगा, 9 के तो जफ Dobना शर इवाई, य